हाई एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल Sarkari Naukari में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक और फर्जीवाड़ा, एक और खुलासा निकल कर सामने आया है। अब की आप सोच रहे होंगे, अब की खुलासा कहीं पीएनपी बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से तो नहीं है? तो नहीं, अब की खुलासा जो आपकी फर्जीवाड़ा एक अभ्यर्थी की तरफ से आया है, एक महिला अभ्यर्थी हैं। अब ये फर्जीवाड़ा है या सत्यता, आप खुद ही पता लगाइएगा, आप खुद ही आइडिया लगाइएगा, वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि अभी इस समय एसटीएफ जांच कर रही है फर्जीवाड़े का, और फर्जी लोगों जो फरार है उनकी भी जांच कर रही है, उनको भी ढूंढ रही है। कब तक ढूंढेगी एसटीएफ को खुद ही नहीं पता। हुआ क्या है इसमें, एक महिला अभ्यर्थी थी जो अपने ही रिजल्ट में हेर फेर करके खुद को पास कर लिया। अब खुद को पास कर लिया या सत्यता थी, अब आप खुद आइडिया लगाइएगा पूरी बात समझ करके। पीएनपी के खिलाफ उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर दी। हाई कोर्ट में याचिका दायर करेंगे तो डेट लगेगी ही, तो मामले की सुनवाई हो गई। फिर क्या हुआ, कोर्ट ने कहा कि इसकी मूल ओएमआर सीट जो अभ्यर्थी की है वो मंगाई जाए। वो मूल ओएमआर सीट आई, फिर पता चला कि उसमें तो फेल है। हाईकोर्ट ने 6 अगस्त को अभ्यर्थी की याचिका खारिज कर दी। उषा देवी, इसमें नाम बदल दिया गया है। परीक्षा में उन्यासी नंबर 79 मार्क्स उनको मिले थे। इंटरनेट से जब रिजल्ट निकाला तो उसमें हेर फेर करके 79 को 107 बना दिया और जहां नॉट क्वालिफाइड लिखा था वहां क्वालिफाइड लिख दिया। यह इतनी क्वालिफाई थी कि सब कुछ पूरा चेंजिंग कर दिया, बिल्कुल पता न चले देखने में। फिर क्या हुआ, इसके बाद हाईकोर्ट में जब याचिका दायर कर दी, फिर उनका कहना था कि 12 मई को रिजल्ट आया था वेबसाइट पे। जब उन्होंने 19 मई को डाउनलोड किया, यानी कि 7 दिन बाद, तो उसमें उनका जो स्टेटस था वह क्वालिफाइड दिखा रहा था। फिर क्या हुआ, फिर 3 जून को फिर उन्होंने एक बार रिजल्ट देखने की कोशिश की और डाउनलोड करने की कोशिश की, फिर देखा उन्होंने कि नॉट क्वालिफाइड लिखा है, तब वह चौंक गई, ये उनके अनुसार था। फिर क्या हुआ, फिर मामला यहीं से बिगड़ गया और वह पहुंच गई हाई कोर्ट। फिर हाई कोर्ट में मैंने आपको बताया ही, जज साहब ने उनका ओएमआर सीट मंगा करके देखा। फिर क्या हुआ, 6 अगस्त को सुनवाई हुई तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के अधिवक्ता आए। उन्होंने अभ्यर्थी का परिणाम प्रस्तुत करते हुए बताया कि उसने अपने परिणाम के साथ छेड़छाड़ की है, वास्तव में अगर बात करें तो वह फेल है। इस पर कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी। फिर अभ्यर्थी के साथ क्या हुआ, तो अभ्यर्थी के साथ कुछ नहीं हुआ, लेकिन अड़सठ हज़ार पाँच सौ में हुआ था, सेम यही कंडीशन था। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में एक अभ्यर्थी था, उन्होंने अपने मार्कशीट में इसी तरह से डिस्टरबेंस किया था। मतलब उन्होंने कहा था कि वह पास है, उनकी कॉपी बदल दी गई है, जबकि रिकॉर्ड मंगवाया गया क्योंकि उसमें रिटर्न था, तो अभ्यर्थी वाकई में फेल था। अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि इस मामले में कोर्ट ने याचिका दायर करने वाले पर पच्चीस हज़ार रुपये फाइन लगाया था कि मतलब गलत याचिका आप डाल रहे हैं तो इस तरह से आपके ऊपर अर्थदंड लगाया जाए और लगाया भी जाता है। तो फिलहाल ये मामला कहाँ तक सही है, अब आप खुद कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्या ऐसा हो सकता है कि पहली बार रिजल्ट देखने पर कुछ और रहे, दूसरी बार रिजल्ट देखने पर कुछ और हो जाए?
ये तो काफ़ी बार ऐसा हुआ है, कुछ अभ्यर्थी जो तीन कॉमन मार्क्स मिलने चाहिए थे उसमें से किसी को एक मिले, किसी को दो मिले और किसी को तीन मिले और किसी को तीनों नहीं मिले, क्योंकि ये नंबर उन्हीं को मिलने थे जिनके वे हिंदी के साहित्य के तीनों प्रश्न जो गलत साबित हुए थे, मतलब उन्होंने गलत कर दिया था एग्जाम में, उन्हीं को एक कॉमन मार्क्स मिलने थे, लेकिन सबको नहीं मिले। तो ये भी एक तरह का फेरबदल ही है। फिलहाल ऐसा कोई चेंजिंग अभी तक देखने को नहीं मिला कि पहली बार रिजल्ट देखे कुछ और हो और दूसरी बार कुछ और हो जाए। फिलहाल अगर इनके साथ हुआ हो तो काफ़ी ये दुखद है, अगर नहीं हुआ है तब भी ये काफ़ी दुखद है कि इस तरह का कोई इन्होंने याचिका दायर किया था। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए काउंसलिंग आज से स्टार्ट है। जो लोग चार साल पहले इस वैकेंसी को भरे थे, आज उस वैकेंसी का अंतिम पड़ाव चल रहा है। 25 से 28 अगस्त के बीच इसका आयोजन होना है काउंसलिंग का। आपको बता दें कि दो सब्जेक्ट लटके पड़े थे, जैसे एलटी ग्रेड में हिंदी और सामाजिक विज्ञान, दो विषय लटके हुए हैं। ऐसे हर एक वैकेंसी में कुछ न कुछ लटकाया जाता है। इसमें क्या क्या लटकाया गया है? इसमें शिक्षा शास्त्र और समाजशास्त्र। तो समाजशास्त्र का आज नंबर आ गया है, आज यह फाइनल हो जाएगा। लेकिन शिक्षा शास्त्र अभी भी सुप्रीम कोर्ट में टहल घूम रहा है, इसको मौका नहीं मिल रहा है सुप्रीम कोर्ट से बाहर आने का। सुप्रीम कोर्ट से जब बाहर आएगा तब अभ्यर्थियों तक पहुंच पाएगा। फिलहाल अभी ये वही है। तो अभ्यर्थियों का जो काउंसलिंग होना है समाजशास्त्र विषय के लिए, इनका जो स्कूल है वह इनको दे दिया जाएगा जल्द ही, और 28 तारीख तक इनका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जितनी भी परीक्षाएं हो रही हैं उत्तर प्रदेश में, सबके विरोध में अभ्यर्थी और कुछ नेतागण समाजवादी छात्र के बैनर तले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्रों का क्रमिक अनशन का चौंतीसवां दिन है और ये लगातार जारी है कि जितनी परीक्षाएं हो रही हैं प्रतियोगी, सबको रोक दिया जाए, पोस्टपोन किया जाए और जो गैर ज़रूरी परीक्षाएं हैं उनको ना कराया जाए। एक सबसे अच्छी न्यूज़ ये है कि 2013 के टीजीटी में जो सीटें बच गई थी, अभ्यर्थियों ने याचिका दायर की कि जो बची हुई सीटें हैं उन पर जो अन्य अभ्यर्थी रह गए थे, नहीं भर्ती हो पाए थे, उन्हें उनमें कराया जाए। क्या हुआ, कोर्ट ने आदेश दे दिया कि वैकेंसी को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। निदेशक ने क्या किया, वह टाइम बिता दिया जिस टाइम के अंतर्गत इन्हें वैकेंसी पूरी करनी थी। फिर इनके ऊपर अवमानना का नोटिस जारी हो गया है। फिलहाल इनके ऊपर कठोर कार्रवाई होने की पूरी संभावना है। तो इसी तरह मैं बता दूं, आप अगर नहीं जानते होंगे जान लें, एक लाख सैंतीस हज़ार जो वैकेंसी चली थी, यानी कि शिक्षा मित्र का समायोजन रद्द किया गया था, तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार को मिला देने से ये वैकेंसी लगभग पूरी होती है। तो ऐसे में अगर ये बात किया जाए कि इस वैकेंसी पर क्या कोई रूल नहीं है, तो इस पर भी रूल है। इस वैकेंसी को तीन महीने में पूरा करना था, जो कि जुलाई में ख़त्म होना था। जुलाई में इसका डेट ख़त्म हो गया है।
इसलिए भी जो इसके अधिकारीगण हैं पीएनपी बेसिस परिषद, इनको भी अवमानना का नोटिस जारी हो चुका है कई बार कि आप वैकेंसी को जुलाई में क्यों नहीं पूरा कराए, कैसे अगस्त पार हो रहा है, अगस्त आने वाला है उसी समय। तो फिर इसकी याचिका जो पड़ी थी उसका डेट नहीं मिल पाया। जैसे ही डेट मिलेगा इन लोगों के ऊपर कार्रवाई जरूर होगी। फिलहाल ये लोग चारों तरफ से फंसे हुए हैं, कहाँ जाएँ कहाँ जाएंगे, जब चारों तरफ सबको फंसाया तो अपने तो फंसना ही पड़ेगा। मैंने एक रिसेंटली वीडियो डाल के आपको बताया था कि MRC का मुद्दा जब तक क्लियर नहीं हो जाता तब तक किसी भी तरह का कोई भी न्यूज़ कट ऑफ मुद्दा जिसे पासिंग मार्क कहते हैं उस पर नहीं आएगा, उसका अभी डेट नहीं लिया जाएगा। आप बार बार देख रहे होंगे डेट टाला जा रहा है, आगे बढ़ता चला जा रहा है, रोज़ न्यूज़ आपको सुनने को मिलता होगा ये काज लिस्ट आ गई, वो काज लिस्ट आ गई, लेकिन उसका कोई विशेष मतलब नहीं है। काज लिस्ट के साथ साथ एक सप्लीमेंट्री लिस्ट होती है, उसका बहुत मतलब होता है। वह एक ऐसी लिस्ट होती है कि किसी भी तरह का कोई भी याचिका हो उसकी सुनवाई कभी भी कराई जा सकती है, अगर जज साहब अगर तैयार रहें और दोनों पक्ष के वकील तैयार रहें तो स्पेशल बेंच बैठा करके भी मामले की सुनवाई हो जाती है। तो जैसे ही MRC मुद्दा कुछ क्लियर होता है, दस दिन का समय जो मिला था सरकार को, जैसे ही वह पूरा होता है सितंबर के फर्स्ट वीक तक आपको देखने को मिल सकता है जो लंबित पासिंग मार्क संबंधित जो सुनवाई सुनाना शेष है। आपको पता होगा टीजीटी पीजीटी की वैकेंसी आने वाली है दो हज़ार बीस वाली, यह वैकेंसी साल भर पहले ही चली थी लेकिन अभी तक पहुंच नहीं पाई है। देखिए कब तक पहुंचती है। पचास हज़ार के आसपास वैकेंसी आने वाली थी, लेकिन अध्यापक एवं छात्रों के अनुपात को देखते हुए इस वैकेंसी को घटा करके बीस हज़ार के आसपास कर दिया गया है। उन लोगों का ये सोचना है कि पचास हज़ार वैकेंसी को हम तीन पंचवर्षीय योजना में निकालेंगे, दो हज़ार बीस चल रहा है। यह वैकेंसी जल्द ही सब लोगों के बीच होगी, सभी लोग तैयारी में लगे रहे, लेकिन यह वैकेंसी दो साल तो लग ही जाएगा मिनिमम, मैक्सिमम कोई जानता नहीं है। तो अभी ये वैकेंसी जो बीस हज़ार आने वाली है इसमें भी काफ़ी ऐसी सीटें होंगी, अभी कम की जाएगी। अभी ढूंढा जा रहा है कि अध्यापक छात्रों का अनुपात कितना रखा जाए, कितना हो कि इन सीटों को निकाला जा सके। तो अभी तक इस पर अधियाचन जो है कंफर्म पूरी तरह से हुआ नहीं है, लेकिन बीस हज़ार अब तक डिटेल है कि सीटें आने वाली हैं, संख्या घट बढ़ सकती है, हर वैकेंसी में इसीलिए लिखा रहता है। तो यह इसीलिए इस वैकेंसी को बीस हज़ार किया जा रहा है क्योंकि पचास हज़ार सीट तो बहुत ज़्यादा होता है, ऐसा इन्होंने सोच करके वैकेंसी को घटा दिया है। फिलहाल एलटी ग्रेड की तरह जो वैकेंसी को इस वैकेंसी को किया जाएगा। फिलहाल एलटी ग्रेड की जो वैकेंसी है काफ़ी दिन से लटकी पड़ी है, उस तरह न किया जाए, बस इस तरह किया जाए जिस तरह उसमें लोगों को आवंटित किया जा रहा है उसी तरह टीजीटी को भी आवंटित किया जाए। टीजीटी में लिखित परीक्षा जैसे होती थी वैसे ही होगी, जैसे जो होता था वैसे ही सब कुछ होगा, कोई भी चेंजिंग नहीं आई है। अभी इस समय काफ़ी सोशल मीडिया पे इसका सिलेबस वायरल हो गया है, अभी आयोग ने भी सिलेबस गठित भी नहीं किया है, उसके पहले ही सिलेबस वायरल हो गया है। तो उसको लेकर के आप परेशान ना हो, क्योंकि सिलेबस जो बनाया गया है वो नई शिक्षा नीति के अनुसार वो लोग अपना सिलेबस बनाए हुए हैं। कुछ उसमें रीजनिंग के, कुछ जीएस के, कुछ सामान्य ज्ञान के प्रश्नों को उन्होंने रखा है। यह डेटा जो है सब कुछ सही क्रम में है, लेकिन अभी आयोग ने अपनी तरफ से कोई इस तरह का सिलेबस नहीं जारी किया है। जब वैकेंसी आती है तो सिलेबस जारी होता है, अभी वैकेंसी आई नहीं है, आती है आपको बता दिया जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।